आपको क्या बनाने का है पहले तो आपको एसेंबली बनाने का है और पार्ट ड्रोइंग बनाने का है और ड्रोइंग बनाने का है फेले तो आपको सिलिक करना पड़ेगा पार्ट पे जो पार्ट बनाने का होता है आपको जो एसेंबली बनाने का है तो पहले एसेंबली पे क् तो एक ड्रोइन पर क्लिक करने उन परता है फिर्ट आपको बनाने गाए तो पाड़ पर क्लिक करोगे आधे मैं यहां से ओक लिए बाद में आपको क्या करना मुड़ेगा पहले मैं एक्सटूर्ट कमंड्स से खाता हूं एक्सटूर्ड कैसे होता है कोई भी बहुत अपंश् स्केज आपको करने जो आपने स्केज पर स्केज अब आपको कौन सा स्केज चाहिए जो आपको रेक्टिंगल चाहिए जो आप सिलेक कर दिया और बाद में उसका डामेंशन कितना बैंशन है अमरा स्केज आपको यहां पर दिखे दे रहा है कम आपको यहां से खिच के आप बड़ा और चोटा बना सकते है अधर्वाइस आप यहां पर डग कि यहां आप आप डालोगे तो भी बनता है आपको कैसा बनाने गया है चोटा बड़ा यहां से सिलेक करोगे इसमें थिन फिचर आएगा तो इसमें वहला बन जाएगा इसके बड़ा अपको क्या चाहिए इसा बना सकते है एक्स्टूड हो गया कंप्लेट और इसका डामेंशन हमने सिले के या वन अंड्रेट अमेंट्स का बन दे है इसे कोई भी वस्तो जो राउंड होता है तो राउंड भी इसे कर सकते हो कोई भी वस्तो आप बना सकते हो इसके ओपर सिलेक किया है स्केज बनाने का है और स्केज बनाने का है आपको जो यह राउंड लिया है यहां से कर दाइमेटर हमने 100 mm दाल दिया ओके तो दिनने का यहां से एक्स्टूट करने का इसकी डिरेक्शन यहां से छेंजोगी इसी यहां से डग 500 mm and you can select remove material okay you can draw otherwise make anything on the plan